Welcome students, मैं Hiru Pherwani BA part third year, paper second second का भी part second CIP contemporary Indian philosophy यानी समकालीन भारतीय दर्शन। ये पेपर मैं पढ़ा रही हूँ। इस पेपर में डॉक्टर राधाकृष्णन पर चर्चा कर रहे थे। अभी तक हमने डॉक्टर राधाकृष्णन के निरपेक्ष सत्य यानी कंसेप्ट ऑफ god पर चर्चा की है। इसी के कंटिन्यूएशन में ही आज हम डॉक्टर राधाकृष्णन के ईश्वर संबंधी विचारों की विस्तृत चर्चा करेंगे। ठीक है? अभी हमने पढ़ा था कि डॉक्टर राधाकृष्णन ने वेदांत दर्शन का अनुसरण किया और उनके एकत्ववादी विचारों को अपनाया। उन्होंने ये माना कि जो इस जगत की मूल सत्ता जो है वो परम तत्व ब्रह्मा है। उन्होंने कहा कि परम सत्ता जो है निर्जीव वस्तुओं में भी है और सजीव वस्तुओं में भी है, लेकिन किस रूप में? निर्जीव वस्तुओं में वो सुप्त अवस्था में है, जैसे सो रही है, और वनस्पति जगत में जैसे पेड़ पौधे आदि, उसमें चेतना का आंशिक अंश विद्यमान है, यानी जैसे सांस ले रहे हो बस। और यही चेतनता पशुओं में अनुभव की जाती है और मनुष्य स्तर पर यह हमारी आत्मचेतना में जीवित है। तो इस तरह से यह निरपेक्ष सत्य जो है, निर्जीव से लेकर के मानव जगत तक सभी में विद्यमान है। यह शुद्ध चेतना है और अनंत संभावनाओं का एक प्रतीक है। अब प्रश्न उपस्थित होता है कि इस परम सत्ता का प्रमाण क्या है? तो वे कहते हैं कि ये जगत जो है, जो हमें दिखाई दे रहा है, इसका जो अस्तित्व है, यही उस परम सत्ता का प्रमाण है। जब हम विश्व को समग्रता में यानी उसको संपूर्णता में जानना चाहते हैं तो हमें प्राकृतिक विज्ञान के स्तर से ऊपर उठना होगा।
हमारा जितना भी ज्ञान है, वो विज्ञान पर आधारित है। तो उससे परे जाकर के हमें ये देखना होगा, तभी हमें निरपेक्ष सत्य के स्वरूप का अनुभव होगा। क्योंकि निरपेक्ष सत्य जो है, वो असीम है, शाश्वत है। वो खुद के अलावा, यानी स्वयं के अलावा वो किसी पर भी निर्भर नहीं होता। इसलिए इसमें शुद्ध स्वतंत्रता पाई जाती है, क्योंकि इसे कोई भी सीमित नहीं कर सकता है। यानी परम सत्ता का स्वरूप ऐसा है। राधा कृष्णन ने ईश्वर की व्यक्तित्वपूर्ण यानी साकार रूप की अभिव्यक्ति के लिए उन्होंने बताया कि ईश्वर का साकार रूप जो है, धार्मिक व्यक्तियों की धार्मिक भावना को संतुष्ट करता है। परंतु कई ऐसे लोग भी जिज्ञासु हैं जो उसके व्यक्तित्वपूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं होते हैं। तो उनके लिए राधा कृष्णन ने शंकर की तरह ब्रह्म विचार की व्याख्या की है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है कि ब्रह्मा जो है वो शुद्ध चैतन्य सत्ता है और इस संसार की प्रक्रिया से वो परे है। ईश्वर तो विश्व में व्याप्त है और वो ब्रह्मा की ही अभिव्यक्ति है, जैसा कि शंकराचार्य भी मानते हैं। मनुष्य जो है वो सत्य, सत्यम और शिवम या सुंदरम इन सबको जानना चाहता है, यानी ऐसी सत्ता को जानना चाहता है जो सभी प्रकार की सत्ताओं का आधार हो और दिक काल से परे हो। सभी अभिव्यक्तियों से परे होने के कारण भी वो सभी का आधार होना चाहिए। तो विश्व की जो सृष्टि है, उस सृष्टि का ब्रह्मा से न कुछ लिया जाता है, न ही कुछ जोड़ा जाता है, क्योंकि पूर्ण से ही पूर्ण निकलता है, फिर पूर्ण ब्रह्म पूर्ण ही रहता है। यानी ये एक तरह से विकास की प्रक्रिया है जो विश्व के लिए समीचीन होती है, किंतु ब्रह्मा खुद जो है वो विश्व की प्रक्रिया से परे होता है। और जो ईश्वर है वो इस जगत का कर्ता है, हरता है और नियंता भी है, यानी नियंत्रण करने वाला है, नियामक है।
ईश्वर का इस जगत के साथ में एक ऑर्गेनिक संबंध है, परंतु ब्रह्मा का जगत से कोई संबंध नहीं है। ब्रह्मा जो है सभी सत्ताओं से पहले भी है और उनका आधार भी है। आपने भारतीय दर्शन में पढ़ा होगा कि विश्व की सृष्टि की व्याख्या के लिए एक प्रचलित शब्द आता है लीला। तो ईश्वर जो है लीला के लिए ही विश्व की रचना करता है। वो किसी बाध्यता के कारण विश्व की रचना नहीं करता। ईश्वर जो विश्व का करता है, पालन करता है, संहार करता है, वो ब्रह्मा से बिल्कुल अलग नहीं है। केवल मानवीय दृष्टिकोण से वो ईश्वर है और पारमार्थिक दृष्टि से वो ब्रह्मा है। ठीक है? तो राधा कृष्णन जो है इस तरह से निरपेक्ष सत्य और ईश्वर इन दोनों ही धारणाओं को स्वीकार करते हैं, परंतु वे कहते हैं कि ये दोनों जो है अलग अलग सत्ताएँ नहीं हैं। शंकर ने तो वेदांत में बताया है कि ईश्वर जो है पारमार्थिक पारमार्थिक दृष्टि से सत्य नहीं है, जबकि राधा कृष्णन जो है ईश्वर को वास्तविक मानते हैं और उसे सृष्टा के रूप में स्वीकार करते हैं। उन्होंने ईश्वर को एक सृजनकर्ता माना है, यानी उसमें एक सर्जनात्मक शक्ति है जो सारे जगत की व्यवस्था के प्रयोजन के मूल में विद्यमान होती है। राधा कृष्णन ये भी मानते हैं कि जब हम तत्व मीमांसा की दृष्टि से देखते हैं तो निरपेक्ष सत्य का विचार आता है और जब हम धार्मिक दृष्टि से देखते हैं तो हमारे अंदर ईश्वर का विचार आता है। इस तरह निरपेक्ष सत्य और ईश्वर जो है परम सत्ता की दो दृष्टियाँ हैं। निरपेक्ष सत्य जो है वो अपने कार्य रूप में ईश्वर है, इसलिए ईश्वर भी सत्य है, ब्रह्मा भी सत्य है और उसके द्वारा बनाया गया ये जगत भी सत्य है। ठीक है? तो इस प्रकार डॉक्टर राधा कृष्णन ने ईश्वर के स्वरूप का विवेचन किया है, जिसके कारण वो गतिशील माना जाता है। अब ईश्वर के अस्तित्व को लेकर के राधा कृष्णन ने कुछ प्रमाण प्रस्तुत किए हैं, जो ये प्रूव करते हैं कि ईश्वर जो है इस जगत में विद्यमान है। पहला इन्होंने तर्क दिया है कारण मूलक युक्ति, यानी कारणता संबंधी युक्ति।
इसमें इन्होंने बताया है कि ईश्वर जो है, इस जगत की सभी वस्तुओं का मूल या प्रथम कारण है। डॉक्टर राधाकृष्णन ने डेकार्ट की तरह ही इस युक्ति को प्रस्तुत किया है, जिसमें ये कहा गया है कि हम सब सीमित हैं, साधारण हैं, इसलिए हम सबका आधार एक ऐसा कारण होना चाहिए जो असीम हो और हम सबसे अलग असाधारण हो। तो इस आधार पर उन्होंने कारणता मूलक युक्ति के द्वारा ईश्वर की सत्ता को सिद्ध किया है। दूसरी युक्ति इन्होंने प्रयोजन मूलक युक्ति बताई है। इस युक्ति के आधार पर यह कहा जाता है कि संसार में हमें एक व्यवस्था देख, देखने को मिलती है और उस व्यवस्था का कोई न कोई लक्ष्य या उद्देश्य हमें दिखाई दे रहा है। तो यह लक्ष्य या उद्देश्य है, ये ये प्रूव कर रहा है कि ईश्वर है, क्योंकि जगत का यदि कोई प्रयोजन है, कोई लक्ष्य है तो प्रयोजनकर्ता भी होना चाहिए। तो प्रयोजनकर्ता के आधार पर इन्होंने ईश्वर के सत, सत्ता को सिद्ध करने का प्रयास किया है। तीसरी युक्ति इन्होंने नैतिकता के आधार पर दी है, जिसमें ये कहा गया है कि इस संसार के पीछे एक नैतिक अधिष्ठान है, यानी कोई अधिष्ठाता है जो सब चीज़ों का आधार है, जो संसार में नैतिकता का नियमन करता है, नियमन करता है यानी नियामक है, नियंत्रण करता है। ये सिद्धांत मानता है कि मनुष्य के मन में हमेशा एक नैतिक भावना का विश्वास रहता है। हमारे सारे कर्म, चाहे वे शुभ हों या अशुभ हों, उन सब के शुभ या अशुभ परिणाम भी देखने को मिलते हैं। इस आधार पर एक ऐसा नियमन करता है जो हमारे हर तरह के काम पर दृष्टि रखता है और उस पर नियंत्रण रखता है, तो वो आधार एकमात्र ईश्वर ही हो सकता है। तो इस तरह से नैतिकता को आधार मान करके इन्होंने ईश्वर को प्रूव करने का प्रयास किया है। चौथी युक्ति इन्होंने अंतर्दृष्टि पर आधारित बताई है। इस युक्ति को डॉक्टर राधाकृष्णन सबसे अधिक प्रामाणिक और विश्वसनीय मानते हैं। उनका सिद्धांत जो है इसी अंत अनुभूति के सिद्धांत पर ही आधारित है। वे कहते हैं कि मनुष्य में आध्यात्मिक अनुभव की एक संभावना सदैव रहती है। हम सभी मनुष्य अपने अपने साधारण अनुभव से ऊपर उठकर देखने की क्षमता रखते हैं। हमें लगता है कि हमारा जीवन जो है किसी न किसी उद्देश्य के लिए ही है और जब हम इस अंतर्दृष्टि से देखते हैं या सोचते हैं तो हमें ईश्वर की एक झांकी या एक प्रतिमा हमें देखने को मिलती है। तो अंतर्दृष्टि की गहराई में परम सत्ता के रूप ईश्वर का हम साक्षात्कार कर सकते हैं। तो इस तरह से डॉक्टर राधाकृष्णन ने ईश्वर के अस्तित्व को सिद्ध करने के ये चार प्रकार के प्रमाण हमारे सामने प्रस्तुत किए हैं। अब हम आते हैं डॉक्टर राधाकृष्णन के <clears throat> जगत संबंधी विचार। <clears throat> जैसा कि हमने उनके ईश्वर संबंधी विचारों में पढ़ा है कि राधा कृष्णन ने ईश्वर को इस जगत का सृष्टिकर्ता माना है। ईश्वर ने इस जगत की रचना की है। वेदांत की दृष्टि से जगत जो है ब्रह्मा या निरपेक्ष सत्य की अभिव्यक्ति है। पढ़ा है आप लोगों ने अद्वैत वेदांत, परंतु जहाँ शंकराचार्य के दर्शन में ब्रह्मा को सत्य और जगत को मिथ्या माना गया है, राधा कृष्णन की दृष्टि में परम सत्ता और जगत दोनों ही वास्तविक है। किसी भी तरह जगत को भ्रम नहीं माना जा सकता, भ्रम यानी भ्रांति नहीं माना जा सकता। ईश्वर की जो सर्जनात्मक शक्ति है उसी का ही परिणाम यह जगत है। यह सर्जनात्मक शक्ति जो है निरपेक्ष परम सत्ता की शुद्ध चेतना है। निरपेक्ष सत्ता जो है वो स्वतंत्र है, इसलिए उसे सीमित ढंग में बांधा नहीं जा सकता। उसमें अनंत प्रकार की संभावना है और ये हमारा जगत जो है उसी की एक संभावना है जो वास्तविकता में रूपांतरित हुई है। ठीक है, तो डॉक्टर राधाकृष्णन कहते हैं कि जगत जो है वास्तविक रूप में है, परंतु उन्होंने जगत की व्याख्या जो है आध्यात्मिक दृष्टि से की है। शंकर की तरह वे जगत को मिथ्या नहीं कहते, बल्कि हीगल की तरह दर्शन का समन्वय करते हुए वे वेदांत का साथ देते हैं। उन्होंने जगत को वैज्ञानिक रसायनों वैज्ञानिक रसायनों में भी स्थान दिया है, परंतु वे जगत की व्याख्या जो है यांत्रिक ढंग से नहीं कर रहे हैं, बल्कि प्रयोजनवादी ढंग से करते हैं। उनकी दृष्टि में ईश्वर की संभावनाओं का ही जो है ये सृष्टि रूप है। ईश्वर में अनंत संभावनाएँ हैं और जगत जो है उन संभावनाओं का ही एक अभिव्यक्त रूप है। जगत अनिवार्य नहीं है, बल्कि निरपेक्ष की आकस्मिकता है, यानी निरपेक्ष सत्य जो है उसके द्वारा अचानक ये प्रकट होता है। राधा कृष्णन के जो ये सृष्टि संबंधी विचार हैं, इसमें किसी भी प्रकार से एकत्ववाद का खंडन नहीं हो रहा। शंकर के दर्शन में हमने जिस रूप में जगत को मिथ्या माना है या प्रतीति कहा गया है, राधा कृष्णन के दर्शन में जगत को वास्तविक माना गया है। क्योंकि ये निरपेक्ष सत्ता से विकसित हुआ है, इसलिए ये पूरी तरह से वास्तविक है। ठीक है, तो इस प्रकार जगत एक व्यवस्थित संपूर्णता है जिसमें जड़, प्राण, मन विभिन्न स्तरों की अभिव्यक्तियाँ हुई है, परंतु ये विभिन्न स्तर जो है एक दूसरे से अलग नहीं है, बल्कि उसी सत्ता से ही अभिव्यक्त हैं या उसी को ही ये व्यक्त करते हैं। ठीक है, ये राधा कृष्णन के जगत संबंधी विचार हैं, जिसमें उन्होंने जगत की प्रक्रिया को ईश्वर की माया रूपी शक्ति को, जिसमें उपनिषदों में लीला कहा गया है, उसी से ही संचालित माना है। ठीक है, तो ये हुआ राधा कृष्णन के निरपेक्ष सत्य और ईश्वर संबंधी विचार और उसके बाद उनके जगत संबंधी विचार। आज हम इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम राधा कृष्णन के आत्मा संबंधी विचार पढ़ेंगे। Thank you.